हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज की कहानी है हमारी सारस और लोमड़ी की कहानी। बच्चों, इस कहानी को पूरा ज़रूर देखो और हम देखेंगे कैसे सारस और लोमड़ी की कहानी में सारस और लोमड़ी कैसे एक दूसरे के अच्छे दोस्त बनते हैं और कैसे सारस लोमड़ी को सबक सिखाता है। तो इस कहानी को पूरा ज़रूर देखना और अगर कहानी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। तो चलो शुरुआत करते हैं आज की कहानी सारस और लोमड़ी की। तो बच्चों, किसी जंगल में एक लोमड़ी और सारस बहुत ही अच्छे दोस्त थे। तो सारस था वो बहुत ही भोला भाला और सीधा साधा था, पर दूसरी तरफ लोमड़ी लोमड़ी बहुत ही चालाक थी और बहुत ही चतुर थी। तो दोनों काफ़ी एक दूसरे के अच्छे दोस्त थे। रोज़ नदी के किनारे मिला करते थे, मज़े करते थे, मौज मस्ती करते थे। तो जो सारस था वो लोमड़ी को नदी में से मछली निकाल के खिलाता था। तो काफ़ी अच्छे दोस्त होने के बाद एक दिन सारस कहता है, यार हम इतने अच्छे दोस्त हो गए हैं, तुमने आज तक मुझे कभी खाने पर बुलाया ही नहीं। तो लोमड़ी कहती है, हाँ हाँ दोस्त, एक दिन तुम मेरे घर आना, संडे के दिन तुम मेरे घर आना, घर पर मैं तुम्हारे लिए स्पेशल खीर बनाऊंगी, फिर हम दोनों मिलके खीर खाएंगे और पार्टी करेंगे। तो सारस बड़ा खुश हो जाता है, कहता है ठीक है दोस्त, मैं संडे के दिन आपके घर आऊँगा। तो फिर सं बहुत दिन हो जाता है, संडे का दिन आता है। तो संडे के दिन सारस जाता है लोमड़ी के घर में और बोलता है, दोस्त मैं आ गया हूँ, मुझे अब खीर खिलाओ जो तुम स्वादिष्ट खीर कह रहे थे। तो लोमड़ी सोचता है, यार इसको खीर खिलानी पड़ेगी, तो एक काम करता हूँ मैं मैं चालाकी से इसको खीर खिलाता हूँ। तो वो दो प्लेट्स के अंदर खीर रख के लाता है, क्योंकि सारस की चोंच तो बहुत लंबी होती है, तो सारस अपनी लंबी चोंच से खीर पकड़ ही नहीं सकता था, तो फिर वो खीर नहीं खा पाता है और लोमड़ी फटाफट अपनी जीभ से चाट के सारी खीर खा जाती है। और इस तरह चालाकी से लोमड़ी सोचती है, वाह मैंने तो इसको बेवकूफ़ बना दिया, अब इसकी प्लेट की खीर भी मैं खा लूँगी। फिर सारस बेचारा सोचता, अरे यार लोमड़ी तो लोमड़ी ने तो मेरे साथ चालाकी कर दी, अब मैं अपनी खीर कैसे खाऊं, मैं तो भूखा रह गया। जब दोनों के दोनों अब खाने का टाइम ख़त्म हो जाता है, फिर लोमड़ी बोलती है, दोस्त खीर अच्छी लगी तुम्हें खाने में? तो सारस बोलता है, हम अच्छी लगी। पता था सारस को भूख लग रही थी, फिर भी वो बोलता है, हाँ मुझे ठीक लगी, अच्छी लगी, बहुत टेस्टी थी। अब एक काम करो, अगले संडे तुम मेरे घर आना, लोमड़ी को बोलता है।
सार, सारस बोलता है, लोमड़ी भाई लोमड़ी भाई, अगली बार तुम मेरे घर आना, मैं तुमको बढ़िया सी कुछ चीज़ खिलाऊँगा, मैं खिचड़ी खिलाऊँगा तुम्हें बढ़िया सी। तो लोमड़ी खुश हो जाती है और मन ही मन में बोलती है, अरे देखो कितना बेवकूफ़ है, मैंने इसको चालाकी से अपने घर में बुलाया, इसको खीर खिलाई भी नहीं और ये फिर भी खुश होकर मुझे अपने घर बुला रहा है। चलो मैं भी फ्री की दावत एंजॉय करती हूँ, उसके घर जाऊँगी और और इसके घर आराम से मज़े से खीर खाऊँगी। तो फिर संडे का दिन आता है दोबारा, तो इस बार लोमड़ी सारस के घर जाती है तो सारस दो बड़ी बड़ी बॉटल्स में खीर ला के दे देता है। अब लोमड़ी सोचती है मैं इस बोतल में से खीर कैसे खाऊं, इस बोतल में तो मेरी गर्द, मेरा मुंह ही नहीं जाएगा। और सारस चुपके से अपनी चोंच से सारी खीर खा जाता है। तो इस तरह से अब लोमड़ी सोचती है, हम्म, मैंने इसके साथ चालाकी की सारस के साथ, तो इसने भी मेरे साथ चालाकी की। फिर वो सारस से जाके सॉरी बोलता है और बोलता सॉरी मैंने जो किया उसके लिए मुझे माफ़ कर दो, आगे से मैं कभी लालच नहीं करूँगी और चालाकी नहीं करूँगी। तो दोनों बोलते हैं, एक दूसरे के दोस्त हो जाते हैं, दोनों एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं और अपनी अपनी सही सी प्लेट में खाना खाते हैं। जो लोमड़ी होती है वो प्लेट में खाना खाती है, सारस होता है वो बॉटल में खाना खाता है। इस तरह से दोनों अपनी पार्टी को एंजॉय करते हैं। तो दोस्तों इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी अपने दोस्तों के साथ चीटिंग नहीं करनी चाहिए। अगर हम किसी के साथ बुरा करेंगे तो हमारे साथ भी बुरा होगा, जैसा लोमड़ी ने सारस के साथ किया था। लोमड़ी ने पहले सारस के साथ चीटिंग करी तो उसके साथ भी गलत हुआ, तो सारस ने भी उसको सबक सिखाया। ऐसे ही हमें अपने दोस्तों के साथ कभी चीटिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम अगर किसी के साथ गलत करेंगे तो हमारे साथ भी गलत होगा। तो अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो इस चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और मुझे कहानी का नाम कमेंट में ज़रूर बताओ कि आपको और कौन सी कहानी जाननी है, कौन सी कहानी सुननी है। तो दोस्तों मिलेंगे अपनी दूसरी नई कहानी में, तब तक के लिए बाय।